हेलो पेरेंट्स, मैं Pinky स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Parents Help में। My dear parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। Dear Parents, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि आपका बच्चा, छोटा बच्चा, शिशु है, नवजात है, न्यू बॉर्न बेबी है और उसको देखकर आपको ऐसा फील हो रहा है कि आपका बच्चा बहुत पीला पीला नज़र आ रहा है। जब वो पैदा हुआ था तब उसका जो कलर था वो एकदम सही था, लेकिन कुछ ही हफ्तों में, एक या दूसरे हफ्ते में उसको जो आपको देखकर ऐसा लग रहा है कि उसका जो रंग है वो पीला पड़ता जा रहा है। इसका कारण कहीं Jaundice तो नहीं, कहीं उसको piliya तो नहीं हो गया, क्योंकि जब बच्चा जन्म लेता है तो जन्म के पहले वीक या दूसरे वीक में ही उसे Jaundice हो जाता है। कुछ बच्चों में तो ये Jaundice बहुत आसानी से ठीक हो जाता है दो तीन हफ्तों में, लेकिन किसी किसी बच्चे की बहुत ज़्यादा हालत सीरियस हो जाती है और उनको हॉस्पिटलाइज्ड कराना पड़ता है। आखिर ऐसा क्यों होता है, क्यों बच्चे को piliya होता है और piliya हो जाए तो हमें क्या करना चाहिए? तो प्लीज़ पेरेंट्स वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनिएगा। और सबसे पहले हम बात करेंगे कि किन कारणों से नवजात शिशु को Jaundice हो जाता है। देखिए, होता क्या है कि जब बच्चा जन्म लेता है तो अगर बच्चे को ठीक से माँ का स्तनपान नहीं मिल पा रहा, वो ठीक से अपनी माँ का ब्रेस्ट फीड नहीं कर पा रहा है, क्योंकि माँ का जो दूध होता है, सबसे पहले जो सबसे पहला जो माँ का दूध निकलता है वो बहुत अच्छा होता है, उसमें काफ़ी अच्छी आ, मतलब इतनी इम्यूनिटी बच्चे की बूस्ट हो जाती है उसे पीकर। यदि बच्चे को माँ का दूध नहीं मिल पा रहा है तो इसके कारण भी बच्चे को Jaundice हो जाता है। ठीक है, यदि जो बच्चे शुरुआती अपने पहले ही सप्ताह में माँ का अच्छी तरह से दूध पीते हैं, स्तनपान करते हैं, उनको Jaundice का खतरा बिल्कुल भी नहीं रहता। लेकिन जो बच्चे नहीं कर पाते हैं उनको Jaundice होने का खतरा बहुत ज़्यादा होता है। दूसरा, यदि बच्चे का ब्लड ग्रुप और माँ का ब्लड ग्रुप डिफरेंट डिफरेंट है, अलग अलग ब्लड ग्रुप की हैं, तब भी Jaundice होने का खतरा बच्चे को होता है। इसके साथ यदि बच्चा प्रीमेच्योर हो गया, या कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो सातवें महीने में ही जन्म ले लेते हैं, आठवें महीने में जन्म लेते हैं, तो जो बच्चे प्रीमेच्योर होते हैं तो प्रीमेच्योर बेबी होने के कारण भी बच्चे को piliya हो जाता है, Jaundice होने का खतरा बढ़ जाता है। या फिर अगर आपके बच्चे का लिवर विकसित नहीं हुआ, क्योंकि जन्म के बाद ही जो लिवर होता है वो डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है, तो यदि अगर बच्चे का जो लिवर है वो ठीक से डेवलप नहीं हुआ तब ऐसी कंडीशन में भी बच्चे को Jaundice होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि ब्लड में जो बिलीरुबिन की मात्रा होती है वो उसको ठीक से फ़िल्टर नहीं कर पाता है और ठीक से फ़िल्टर ना होने के कारण उसके शरीर में बिलीरुबिन की मात्रा बढ़ती जाती है, जिससे बच्चे को piliya हो जाता है और सीवियर piliya तक भी बच्चे को हो जाता है। तो इन कारणों से बच्चे को Jaundice हो जाता है जन्म के बाद। अविकसित लिवर के कारण, बच्चे को प्रॉपर स्तनपान ना होने के कारण, प्रीमेच्योर बर्थ के कारण और अगर बच्चा ठीक तरीके से माँ का स्तनपान नहीं कर रहा तो इन सभी कारणों से बच्चे को Jaundice होने का खतरा हो जाता है। अब इसको किस तरीके से ठीक किया जा सकता है? यदि आपके बच्चे को ऐसा लग रहा है कि Jaundice है तो सबसे पहले उसके लिए ब्लड टेस्ट किया जाता है। ठीक है, बच्चे की आंखें हैं, बच्चे की स्किन है, ये सब, बच्चे के हाथ का रंग है, ये बहुत ही ज़्यादा आपको पीला पीला नज़र आएगा। उसके लिए डॉक्टर आपको सजेस्ट करेगा कि बच्चे का आप ब्लड ग्रुप जो टेस्ट है वो ब्लड टेस्ट कराएं। ब्लड टेस्ट कराने के दौरान जब बच्चे का पता चलता है कि ब्लड टेस्ट में बच्चे का बिलीरुबिन बहुत ज़्यादा हाई आया है, अगर पंद्रह से एबव आता है तब बच्चे को हॉस्पिटलाइज कराने का सजेशन दिया जाता है। यदि पंद्रह से कम है, चौदह है, पंद्रह है, तो बच्चे को आप घर पर ही रहकर क्योर कर सकते हैं, उसका जो piliya है वो ठीक कर सकते हैं। अगर चौदह पंद्रह है, कम है, तो आप क्या करेंगे कि आप अपने घर में बच्चे को ऐसी जगह पर सुबह सुबह की जो धूप निकलती है, सात से दस बजे की जो धूप निकलती है, सुबह सुबह की धूप में आप अपने बच्चे को लिटा दें और धूप बच्चे के पूरे शरीर पर पड़नी चाहिए। आप ऐसा अगर दिन हफ्ते भर भी करती हैं तो बच्चे का जो piliya है वो घर पर ही बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और यदि बच्चे का जो बिलीरुबिन है पंद्रह से ऊपर आता है, जैसे सोलह है, सत्रह है, अठारह है, तो ऐसी कंडीशन में डॉक्टर्स बच्चे को हॉस्पिटलाइज करने का सजेशन देते हैं। उसमें होता क्या है कि बच्चे को हॉस्पिटलाइज किया जाता है और वहाँ पर बच्चे को फोटोथेरेपी के through blue green spectrum light दी जाती है, जिसमें बच्चे को रखा जाता है, बच्चे की आँखों पर सनग्लासेस लगा दी जाती हैं और उसको अच्छे तरीके से कपड़े पहनाकर इस तरह से लाइट में रखा जाता है कि बच्चे की स्किन भी टैन ना हो और बच्चे की जो वो लाइट बच्चे को दी जाती है, ब्लू ग्रीन स्पेक्ट्रम लाइट दी जाती है, उससे बच्चे के शरीर का जो piliya वो धीरे धीरे कम होने लगता है और दो या तीन दिन में आपका बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाता है। लेकिन यहाँ पर आपको ये गलती नहीं करनी है कि आपको बच्चा घर पर नहीं रखना है। यदि आप बच्चा घर पर रखोगे तो piliya बहुत ज़्यादा सिवियर सिवियर कंडीशन में हो जाएगा और आपके बच्चे की जान को भी खतरा हो सकता है। तो Dear Parents, यदि आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि आपके बच्चे की स्किन पीली, त्वचा, आंखें सब पीला पीला नज़र आ रहा है, तो जल्दी से आप डॉक्टर से मिलिए।
ब्लड टेस्ट कराइए और बिलीरुबिन चेक करिए। और जितना हो सकता है यदि आप अपने बच्चे को अपना दूध पिलाती हैं, अपने जितना हो सके अपने बच्चे को स्तनपान कराएं और धूप में रखें, उतना ही जल्दी आपके बच्चे का piliya ठीक हो जाएगा। तो Dear Parents, डियर मम्मीज, दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।